कि अपने हौसले बुलंद कर मंजिल तेरे बहुत करीब है, कि अपने हौसले बुलंद कर मंजिल तेरे बहुत करीब है, बस आगे बढ़ता जा ये मंजिल ही तेरा नसीब है। जय हिंद, जय भारत, मां भारती के लाडलो, आप सभी का Gurukul Army online प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। आज की क्लास बड़ी महत्वपूर्ण होगी। जी हाँ, जीत बेच वाले बंदों के लिए जो DelhiPolice की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जो रिवीजन वाला चैप्टर रहेगा, जो कौन-कौन से एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, वो सारे के सारे क्वेश्चंस इसमें डिस्कस करेंगे। जो पूरा एनालिसिस करेंगे अपने साइंस का, जिसमें अपन कुछ जो चैप्टर पढ़ रखे हैं उनका। तो बिना किसी देरी के एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए बिन, और क्लास का आगाज करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन की माइटोकॉन्ड्रिया का दूसरा नाम बताइए, कि माइटोकॉन्ड्रिया उसका दूसरा नाम बताइए। एक बार कमेंट सेक्शन में छाप दीजिए, उसके बाद इसके बारे में डिटेल से थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। जी बिल्कुल, देखते हैं बिल्कुल इसका राइट आंसर। जी माइटोकॉन्ड्रिया का दूसरा नाम कोशिका का शक्तिगृह। क्या है गुरुजी? कोशिका का शक्तिगृह या फिर कोशिका का पावर हाउस या फिर कोशिका का शक्ति केंद्र, कोशिका का शक्ति केंद्र। कोई भी नाम पूछा जा सकता है, तीनों में कोई भी एक नाम ऑप्शन में होगा जिसका राइट ऑप्शन आपके सामने तीन ऑप्शंस दिए हुए, तीन नाम दिए हुए हैं। बात करते हैं गुरुजी इससे माइटोकॉन्ड्रिया से रिलेटेड और कौन सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माइटोकॉन्ड्रिया से संबंधित गुरुजी नाम से पूछा जा सकता है कि माइटोकॉन्ड्रिया का नाम किसने दिया था, जो लगभग बहुत से एग्जाम में देखने को मिला है और Agniveer में सबसे ज्यादा देखने को मिला है। तो गुरुजी सिबेंडा नामक वैज्ञानिक ने, सिबेंडा नामक वैज्ञानिक थे जिन्होंने यह नाम दिया था। जी गुरुजी बात करते हैं उसके बाद खोज की, कि अगर खोज से पूछा पूछ लिया जाए कि माइटोकॉन्ड्रिया की खोज किसने की थी, तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज मेरे लाडले अल्टमान नामक वैज्ञानिक ने की थी। किसने की थी? अल्टमान नामक वैज्ञानिक ने की थी। जी गुरुजी इसके अलावा कौन सा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसमें से जो इसके चारों जो चारों ओर झिल्ली पाई जाती है वह झिल्ली कैसी होती है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माइटोकॉन्ड्रिया के जो चारों ओर झिल्ली होती है वह झिल्ली कैसी होती है। गुरुजी चारों ओर दोहरी झिल्ली होती है, चारों ओर दोहरी झिल्ली से परिवर्त संरचना होती है माइटोकॉन्ड्रिया। इसके अलावा इसके जो आंतरिक भाग होता है, माइटोकॉन्ड्रिया के जो आंतरिक भाग होता है, उस आंतरिक भाग पर।
आंतरिक भाग पर अंगुलीनुमा उभार पाया जाता है, अंगुलीनुमा उभार पाया जाता है, जिसे क्रिस्टी कहते हैं, जिन्हें क्रिस्टी कहते हैं। ठीक है जी हाँ, साथ में लिखते जाइए, जिन्होंने क्लास नहीं ली एक बार साथ में लिखते जाइए जी गुरु। इसके अलावा जो खाद्य अणु है, जो खाद्य अणुओं का ऑक्सीकरण करता है, क्या करता है गुरु जी? खाद्य अणुओं का ऑक्सीकरण, खाद्य अणुओं का ऑक्सीकरण करता है और ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पन्न करता है। क्या करता है गुरुजी? ऊर्जा उत्पन्न करता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं। या माइटोकॉन्ड्रिया से भी बहुत बार एग्जाम में सबसे ज्यादा इतना ही पूछा जा सकता है कि गुरुजी इसका दूसरा नाम या कोशिका का शक्तिगृह किसे कहा जाता है या माइटोकॉन्ड्रिया का दूसरा नाम। तो कोशिका का शक्तिगृह, कोशिका का पावर हाउस या कोशिका का शक्ति केंद्र, तीनों नाम माइटोकॉन्ड्रिया के हैं। बात करते हैं झिल्ली होती है जो चारों ओर दोहरी झिल्ली होती है और आंतरिक भाग पर एक अंगुली नुमा उभार पाया जाता है जिसे क्रिस्टी कहा जाता है। अंगुली नुमा उभार पाया जाता है जिसे क्रिस्टी कहा जाता है। और खाद्य अणु है, उन खाद्य अणुओं का ऑक्सीकरण करके ऊर्जा उत्पन्न करता है जो एटीपी के रूप में होती है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि माइटोकॉन्ड्रिया नाम किसने दिया था? तो गुरुजी माइटोकॉन्ड्रिया नाम सिबेंडा नामक वैज्ञानिक ने दिया था। इसके अलावा क्या पूछ सकता है कि गुरुजी खोज किसने की थी? तो माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्टमान नामक वैज्ञानिक ने की थी। ठीक है, एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं। जी गुरुजी अगले क्वेश्चन की ओर कि डाउन सिंड्रोम किससे होता है? कि डाउन सिंड्रोम है वह किससे होता है? बहुत से एग्जाम में पूछा जाता है सिंड्रोम से रिलेटेड। जो आज से आज की क्लास में जो सिंड्रोम है वो टॉपिक्स मेन इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि सिंड्रोम से एग्जाम में लगभग देखने को क्वेश्चन मिलता है। तो चाप दीजिए एक बार कमेंट सेक्शन में कि डाउन सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम जी बिल्कुल। सबसे पहले तो इसका राइट आंसर ही देख लेते हैं कि डाउन सिंड्रोम होता कैसे। जैसा कि हमने बताया था एक डाउन दिख रहा है ऐसा, तो इसको उल्टो करो, उल्टा करो तो यहां से ऐसा हो जाएगा, 21 हो जाएगा, है ना। तो यहां पे लिख दो गुरुजी की इक्कीसवीं, इक्कीसवीं जोड़ी के गुणसूत्रों में बदलाव या इक्कीसवीं जोड़ी के गुणसूत्र में दो की जगह तीन गुणसूत्र दो की जगह तीन गुणसूत्र हो जाते हैं तब डाउन सिंड्रोम रोग होता है। बात करते हैं इसके अलावा ये जो डाउन सिंड्रोम है इसकी जो खोज किसने की थी गुरुजी? इंग्लैंड के एक वैज्ञानिक थे। कहाँ के गुरुजी? इंग्लैंड के। इंग्लैंड के वैज्ञानिक थे जिनका नाम था लैंगडन, लैंगडन डाउन नाम था, और इन्हीं के नाम पे इसकी, इसका नाम पड़ा था डाउन सिंड्रोम। और इन्होंने एक जड़बुद्धिता और था, जड़बुद्धिता रोग की भी की खोज की थी। जड़बुद्धिता एक रोग था, उस रोग की भी खोज लैंगडन डाउन नामक वैज्ञानिक ने की थी और इन्हीं के नाम पर इस डाउन सिंड्रोम नाम पड़ा था। बात करते हैं इसमें किसी जोड़ी में दो गुणसूत्र की जगह तीन गुणसूत्र हो जाते हैं और गुणसूत्रों की संख्या गुरुजी कितनी हो जाती है? टोटल दो की जगह यहाँ तीन हो गए तो टोटल कितने होते हैं? छियालीस होते हैं मनुष्य में, और हो जाते हैं कितने? ये होने पर गुरुजी सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं। ऐसे मनुष्य जो मंद बुद्धि के, सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि मंद बुद्धि के बच्चे होते हैं जिनकी दिमाग जो आईक्यू लेवल होता है वो कम होता है और इससे अनेक रोग भी बाद में हो जाते हैं। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं जी, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि टर्नर सिंड्रोम, टर्नर सिंड्रोम के बारे में हमें वर्णन करना है कि टर्नर सिंड्रोम से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो एक बार साथ दीजिए एक बार कमेंट सेशन में। जी बिल्कुल, टर्नर सिंड्रोम गुरुजी लिंग गुणसूत्र की कमी से होने वाला रोग है। कौन सा गुरुजी? लिंग गुणसूत्र की कमी से, लिंग गुणसूत्र की कमी से होने वाला रोग जिसमें एक लिंग गुणसूत्र की कमी हो जाती है, एक लिंग गुणसूत्र की कमी हो जाती है। और होती किसमें गुरुजी? महिला में होती है। किसमें होती है? यह रोग सिर्फ और सिर्फ महिला में होता है। महिला में कितने गुणसूत्र होते हैं गुरुजी? बाईस प्लस अक्स अक्स होता है, जिसमें एक अक्स की कमी रह जाती है, तब यह सिर्फ महिलाओं में होने वाला रोग है। इसके अलावा गुरुजी इसमें जो टोटल कितने हो गए गुरुजी? बाईस, बाईस जोड़ी हो जाते हैं तो चौवालीस गुणसूत्र प्लस एक गुणसूत्र हो जाता है, तो टोटल पैंतालीस गुणसूत्र ही हो जाते हैं। एक गुणसूत्र की कमी भी हो गई और एक लिंग गुणसूत्र की कमी हो जाती है। ऐसे लक्षण है जो सिर्फ और सिर्फ महिलाओं में ही माने जाते हैं। जो बात करते हैं इसके अलावा ये महिलाएं कभी भी मां नहीं बन सकती। क्या करती है गुरुजी? मां नहीं बन सकती, या ऐसा मान लो बांझपन। बांझपन किस सिंड्रोम के कारण होता है गुरुजी? टर्नर सिंड्रोम के कारण होता है जी। इसके अलावा कौन से इसमें से पूछा जा सकता है कि इसमें जो लक्षण होते हैं कि बांझपन हो जाता है और जननांग भी आ जाता है। क्या होता है गुरुजी? जननांग।
जननांग अल्प विकसित, जननांग है वह अल्प, अल्प विकसित हो जाते हैं, ठीक है। इनका कद होता है वह छोटा होता है, कद होता है वो इनका छोटा होता है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद चलते हैं कि टर्नर सिंड्रोम गुरुजी लिंग गुणसूत्र की कमी के कारण होता है। एक लिंग गुणसूत्र की कमी हो जाती है, सिर्फ महिलाओं में होता है। जैसा एक लिंग गुणसूत्र की कमी हो जाती है एक्स की, तो चौवालीस प्लस एक गुरुजी पैंतालीस, तो एक गुणसूत्र की कमी हो जाती है। इसके अलावा बांझपन भी इसी के कारण होता है, जब एक लिंग गुणसूत्र कमी हो जाती है तो बांझपन हो जाता है, जननांग भी अल्प विकसित हो जाते हैं और कद हमेशा इनका छोटा होता है। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं कि क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम किसके कारण होता है। तो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के बारे में हमें चर्चा करनी है। जी गुरुजी बिल्कुल बिल्कुल, यह सिर्फ और सिर्फ पुरुषों में होता है। बिल्कुल आपकी बात सबसे पहले लिख देते हैं गुरुजी, केवल पुरुषों में होता है, केवल और केवल पुरुषों में होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है गुरुजी, पुरुष में क्या होता है, बाईस प्लस एक्स वाई होता है, जबकि एक लिंग गुणसूत्र अधिकता हो जाती है, एक लिंग गुणसूत्र अधिक, एक लिंग गुणसूत्र अधिक हो जाता है, ठीक है जी गुरुजी। तो टोटल कितने हो गए गुरुजी, टोटल सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं और यह सिर्फ और सिर्फ केवल पुरुषों में होता है, एक लिंग गुणसूत्र की अधिकता हो जाती है। इसके अलावा इसमें और क्या होती है गुरुजी, इसके अलावा जो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में होता है, जिसमें गुरुजी सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि जो इसमें है ना, जो एक अधिक हो जाता है तो शुक्राणु नहीं बनते, पुरुष में जो शुक्राणु नहीं बनते। इसके अलावा, इसके अलावा इंपॉर्टेंट बात यह है कि गुरुजी ये सिर्फ और सिर्फ पुरुष में होता है, इसके अलावा शुक्राणु नहीं बनते, पुरुष महिला जैसे लक्षण आ जाते हैं, एक वो भी लिख सकते हो साथ में, महिला के जैसे लक्षण आ जाते हैं, महिला के जैसे लक्षण आ जाते हैं। कैसे? जैसे आवाज तीखी, आवाज का तीखा होना, स्तनों में वृद्धि होना, ये सारे के सारे लक्षण है वो क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के कारण पुरुषों में आते हैं। तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए गुरुजी, क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम जिसमें केवल पुरुषों में होता है, एक लिंग गुणसूत्र की अधिकता हो जाती है, टोटल सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं, शुक्राणु नहीं बनते हैं, महिलाओं के जैसे लक्षण आ जाते हैं और आवाज का तीखा होना। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद आगे की ओर चलते हैं।
अगला मुझे पटाऊ सिंड्रोम किस गुणसूत्र की परिवर्तन के कारण होता है? तो पटाऊ सिंड्रोम के बारे में आपको बताना है। तो साथ दीजिए एक बार पटाऊ सिंड्रोम। जी बिल्कुल बिल्कुल पटाऊ में गुरुजी कौन से गुणसूत्र में गुरुजी? तेरहवें में। तेरहवें में कैसा है, जैसा कि यहाँ पे है पटाऊ, पटाऊ है ना, तो पटाऊ में यहां से ले लिया तेरह, तेरह बना, तो तेरहवीं जोड़ी में, तेरहवीं जोड़ी में दो की जगह तीन, दो की जगह तीन गुणसूत्र हो जाते हैं। तब कौन सा होता है गुरुजी? पटाऊ सिंड्रोम होता है। इनमें ये पटाऊ सिंड्रोम होने के कारण कौन कौन से जो परिवर्तन होते हैं वो कौन कौन से हो जाते हैं गुरुजी? तालू होता है, उस तालू में दरारें हो जाती है, तालू में दरारें, ठीक है जी गुरुजी। इसके अलावा इनकी आवाज में भी परिवर्तन होने लगता है। मनुष्य की जो आवाज होती है उस आवाज में परिवर्तन हो जाता है। और बहरापन व हृदय से संबंधित रोग भी इसी में होता है। एक तो बहरापन, बहरापन और हृदय से संबंधित, हृदय से संबंधित भी रोग इससे हो जाते हैं। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद अगले वो की ओर चलते हैं। जी हाँ, वो भी इसी में होता है जो ऊपरी होठ होता है, मनुष्य का जो ऊपरी होष्ट, ऊपरी ओष्ठ कट जाता है। मनुष्य का जो ऊपर वाला होठ है ये ऊपर वाला होठ कट जाता है। एक बार ऐसे chsl में क्वेश्चन पूछा गया था कि मनुष्य में कौन सा सिंड्रोम के होने के कारण मनुष्य का जो ऊपरी ओष्ठ है, ऊपर वाला होठ है, वह कट जाता है। तो गुरुजी पटाऊ सिंड्रोम के कारण कट जाता है। तेरहवीं जोड़ी में दो की जगह तीन गुणसूत्र हो जाते हैं। तालू में दरार, मुंह में जो तालू होता है उस तालू में दरारें उत्पन्न हो जाती है और बहरापन हो जाता है और हृदय संबंधित जो रोग होते हैं वो भी आपके पटाऊ सिंड्रोम के कारण होते हैं। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। एडवर्ड सिंड्रोम कि एडवर्ड सिंड्रोम है वह किस के कारण या किस गुणसूत्र में परिवर्तन के कारण होता है? तो साहब दीजिए एक बार राइट आंसर। जी बिल्कुल एडवर्ड सिंड्रोम गुरुजी अठारहवीं जोड़ी में परिवर्तन, अठारहवीं जोड़ी गुणसूत्र में दो की जगह, दो की जगह तीन गुणसूत्र हो जाते हैं। दो की जगह कितने गुणसूत्र हो जाते हैं गुरुजी? तीन गुणसूत्र हो जाते हैं, तब ये एडवर्ड सिंड्रोम रोग होता है। इसके अलावा गुरुजी एडवर्ड दो की जगह तीन हो जाते हैं तो इसमें भी टोटल गुणसूत्रों की संख्या कितनी हो जाती है गुरुजी? सैंतालीस हो जाती है। इसके अलावा इसमें और कौन सा होता है गुरुजी? इसमें कान में विकृति हो जाती है। कौन सी होती है गुरुजी? कान में विकृति।
कान में विकृति, गर्दन छोटी। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात गुरुजी की, छह माह से एक साल तक ही जीवित रहते हैं, एक साल तक ही जीवित रहते हैं ऐसे बच्चे, उसके बाद उनकी मृत्यु हो जाती है। ठीक है जी गुरुजी। इसके अलावा जिनका मुंह भी छोटा होता है और लक्षण पूछे जाए तो मुंह छोटे वाला सिंड्रोम कौन सा है गुरुजी? मुंह छोटा होने वाला सिंड्रोम भी आपका एडवर्ड सिंड्रोम है। जी हाँ, इसका पता वैसे बच्चे का जब जन्म होगा, बच्चे के जन्म से, बच्चे के जन्म की जो तीन माह का हो जाता है तब पता लगाया जा सकता है। तीन माह का, तीन माह का हो तब पता लगाया जा सकता है। जब बच्चा होता है उससे पहले जब लगता है उस समय जब माँ की कोख से जो रिपोर्टें आती, जो जांच होती है, उस जांच में रक्त से जांच से पता लग जाता है कि होने वाले बच्चे में एडवर्ड सिंड्रोम रोग है। तो उसी समय अगर इसका इलाज कर लिया जाए तब तो वहीं पर रुक जाता है, अगर इलाज नहीं किया जाता है तो बच्चा छह माह से एक साल तक ही जीवित रहता है, उस समय बाद उसकी डेथ हो जाती है। कान में विकृति हो जाती है, गर्दन छोटी हो जाती है, मुंह छोटा हो जाता है और बच्चे के जन्म के तीन मास का हो तब उसका पता लगाया जा सकता है सिंड्रोम का। अठारहवीं जोड़ी गुणसूत्र में दो की जगह तीन गुणसूत्र हो जाते हैं और टोटल सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं। जी गुरुजी, तो एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद स्क्रीनशॉट ले लीजिए। जी बिल्कुल। तो आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ तंदुरुस्त होंगे और एक बार सेशन को दबा के शेयर कर दीजिए। आज की क्लास अति महत्वपूर्ण होगी क्योंकि सिंड्रोम से रिलेटेड सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपका हर चैप्टर वाइज पूरा कॉन्सेप्ट वाइज पूरा करवाएंगे, उसके बाद आपका जो रिवीजन है वो भी साथ में चलता जाएगा और टॉपिक वाइज अपने कोशिकाएं हैं वो भी कंप्लीट करवा दिए जाएंगे। तो आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ तंदुरुस्त होंगे, लगातार कड़ी मेहनत करते रहिए, सफलता आपको अवश्य एक न एक दिन प्रदान जरूर होगी। जी हाँ, इसी के साथ आपकी क्लास बीस से इजाजत चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।